Namskar Dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bhartiya currency पर, जहां दी जाती है पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त mahesh prajapat. दोस्तों aaj ish vedeo में बात करने वाले हैं 1 रुपये के सिक्के के बारे में। ये सामान्य से दिखने वाला सिक्का सामान्य सिक्का नहीं है। इस 1 रुपये के सिक्के में बहुत सारे स्केयर कॉइन आते हैं। इन स्केयर कॉइन की बात इस वीडियो में करने वाले हैं। दोस्तों ये 1 रुपये के सिक्के आम चलन के लिए जारी किए गए हैं और 1 रुपये के सिक्के हमें मार्केट में आसानी से देखने को मिलते हैं। इन सिक्कों में सबसे ज़्यादा कीमत कौन से सिक्के की है, हमें इन सिक्कों में कौन-कौन से सिक्के कलेक्ट करने चाहिए और कौन से सिक्के कलेक्ट नहीं करने चाहिए, इस वीडियो में ये पूरी जानकारी आपको दूंगा। आप वीडियो पूरा देखना शुरू से लेकर अंत तक। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सबसे पहले आप हमारा वीडियो देख सकें। दोस्तों इस 1 रुपये का सिक्के की जानकारी मैं आपको दो तरीके से दूंगा। फर्स्ट जानकारी आपको गाइड बुक 2023 के अनुसार दूंगा और सेकंड जानकारी मैं आपको जो मार्केट में इन सिक्कों की कीमत हाल ही में चल रही है वो बताऊंगा। सबसे पहले इन सिक्कों की जानकारी गाइड बुक के माध्यम से देखते हैं कि कौन से सिक्के की कितनी कीमत है और कितना स्केयर कॉइन है। ये वो बुक है Sainath radppa की 2022 और 23 तक इन सिक्कों, इन सिक्कों की जानकारी इस बुक में दिखाई गई है। अब बात करते हैं इस 1 रुपये के सिक्के की, जो कि बने हैं 1992 से 2004 तक। मेटल फेरेटिक Stainless Steel है। वजन में ये चार पॉइंट पचासी ग्राम है। साइज पच्चीस एम एम, शेप सर्कुलर है। सबसे पहले बात करते हैं 1992 की। 1992 में ये सिक्के 2 मिनटों में बने हैं बॉम्बे और हैदराबाद, और दोनों ही मिनट के सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। वेरी फाइन कंडीशन में इन दोनों ही सिक्कों की कीमत 15 रुपये है। एक्स्ट्रा फाइन में 20 रुपये, यूएनसी कंडीशन में 50 रुपये इस बुक के अनुसार दिखाई गई है। फिर 1993 में ये सिक्के भारत के चारों मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, और चारों ही सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। इन चारों ही सिक्कों की कीमत वेरी फाइन कंडीशन में 15 रुपये, एक्स्ट्रा फाइन में 20 रुपये, यूएनसी कंडीशन में 50 रुपये दिखाई गई है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ चौरानवे। उन्नीस सौ चौरानवे में भी ये सिक्के बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा मिंट में बने हैं और चारों ही सिक्के स्केयर हैं, जिनकी कीमत वेरी फाइन में 10 रुपये, एक्स्ट्रा फाइन में 20 रुपये, यूएनसी कंडीशन में 50 रुपये दिखाई गई है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ पचानवे की। उन्नीस सौ पचानवे में भी ये सिक्के चारों मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिसमें वेरी फाइन कंडीशन में 10 रुपये और यूएनसी कंडीशन में इन सिक्कों की कीमत 50 रुपये दिखाई गई है।
उन्नीस सौ छियानवे में के भी चारों सिक्के स्केयर हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा मिंट के, जिनमें वेरी फाइन कंडीशन में इन सिक्कों की कीमत दस रुपये, यूएनसी में पचास रुपये दिखाई गई है। उन्नीस सौ सतानवे, उन्नीस सौ सतानवे में ये सिक्के पाँच मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा और फॉरेन मिंट मैक्सिको, जिनमें वेरी फाइन कंडीशन में इन सिक्कों की कीमत पाँच रुपये दिखाई गई है और यूएनसी कंडीशन में बिल्कुल नए सिक्के हैं तो इन सिक्कों की कीमत पचास रुपये दिखाई गई है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ अट्ठानवे की। अट्ठानवे में ये सिक्के भारत की मिंट के अलावा विदेशी मिंट में भी बने हैं और सारे सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में अगर ये सिक्के हैं तो इन सिक्कों की कीमत तीस रुपये बुक के अनुसार दिखाई गई है। उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे के भी ये पाँचों मिनट के सिक्के बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा और विदेशी मिंट है, जिनके कॉमन सिक्के हैं। वेरी फाइन में इनकी कीमत पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में तीस रुपये दिखाई गई है। फिर ये दो हज़ार, दो हज़ार में भी ये पाँच मिनटों में बने हैं, जिनमें वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में इन सिक्कों की कीमत तीस रुपये दिखाई गई है। दो हज़ार एक, दो हज़ार एक में भी ये सिक्के पाँच मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा और विदेशी मिंट है, जिसके पाँचों मिनट के सिक्के कॉमन है, जिनकी कीमत वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में तीस रुपये दिखाई गई है। अब दो हज़ार दो, दो हज़ार दो में ये चार मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा और चारों मिनट के सिक्के कॉमन है, जिनकी कीमत वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में तीस रुपये दिखाई गई है। दो हज़ार तीन, दो हज़ार तीन में ये सिक्के चारों मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिनमें चारों ही सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं, जिनकी कीमत वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में तीस रुपये दिखाई गई है। अब बात करते हैं दो हज़ार चार की। दो हज़ार चार के सिक्के चारों ही मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, और चारों ही सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, जिनकी कीमत बुक के अनुसार वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये और यूएनसी कंडीशन में अगर है तो इनके सिक्कों की कीमत बीस रुपये दिखाई गई है। दोस्तों अब बात करते हैं इन सिक्कों की मार्केट में क्या वैल्यू है और इन सिक्कों में सबसे ज़्यादा कौन से सिक्के की कीमत है। दोस्तों सबसे पहले इन सिक्कों में उन्नीस सौ बानवे के सिक्के आते हैं जो कि बॉम्बे और हैदराबाद मिंट में बने हैं। उन्नीस सौ बानवे कि हैदराबाद मिंट का सिक्का सबसे ज़्यादा कीमत रखता है इन सिक्कों में, जिसकी कीमत वर्तमान समय में वेरी फाइन कंडीशन में पच्चीस रुपये है। वहीं अगर यूएनसी कंडीशन में हुआ तो ढाई सौ रुपये तक इस सिक्के की कीमत जाती है। वहीं उन्नीस सौ बानवे के बॉम्बे मिंट का सिक्का की कीमत वेरी फाइन कंडीशन में बीस रुपये से लेकर यूएनसी कंडीशन में दो सौ रुपये तक जाती है। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पचानवे और उन्नीस सौ छियानवे और 2004 के सिक्के की कीमत की बात करें तो वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये से लेकर यूएनसी कंडीशन में सौ रुपये तक एक सिक्के की कीमत जाती है। अब बात करते हैं फॉरेन मिंट में बने सिक्कों की। दोस्तों, इस एक रुपये के सिक्के में जो भी सिक्का फॉरेन मिंट में बना है उन सिक्कों की कीमत वेरी फाइन कंडीशन में पाँच रुपये से लेकर यूएनसी कंडीशन पचास रुपये तक जाती है। दोस्तों, ये जानकारी थी एक रुपये के स्केयर सिक्कों की। बुक के अनुसार क्या कीमत है और इन सिक्कों की मार्केट में क्या कीमत चल रही है, ये पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको दी गई है।
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में दो शब्द ज़रूर लिखें वीडियो के बारे में। आज की वीडियो में बस इतना ही। हाँ दोस्तों, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।